हेलो एवरीवन, अब देखते हैं अपना क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है, a particle is projected with a velocity u so that its range on a horizontal plane is twice the greatest height obtained, the range is. चार ऑप्शन दे रखे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ये जो है ये क्वेश्चन प्रोजेक्शन से रिलेटेड है। प्रोजेक्शन क्या होता है, जब किसी ऑब्जेक्ट को हम फेंकते हैं, सपोज करो ये हो गया हमारा लाइन, ऐसे में बात करूँ, एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया, एक वर्टिकल लाइन हो गया। जब कोई ऑब्जेक्ट फेंकते हैं ना, कुछ इस तरीके से जाता है, तो इसको बोलते हैं प्रोजेक्शन। और जो यहाँ पे ये जो मैक्सिमम हाइट कवर करता है ना, इसको एच कहते हैं, यही है मैक्सिमम हाइट कहते हैं। और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस को रेंज कहते हैं, जिसे आर से डिनोट करते हैं। तो इस क्वेश्चन में दो तीन चीज़ें आपको दिमाग में रखनी होती हैं, जैसे इसका रेंज क्या होता है, रेंज का फार्मूला आपको याद होना चाहिए, मैक्सिमम हाइट का फार्मूला याद होना चाहिए, और टाइम, फ्लाइट टाइम का फार्मूला आपको याद होना चाहिए। तो तीन चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो बात करते हैं रेंज का फार्मूला क्या होता है ना, कुछ चीज़ें जो आपको पहले से पता होना चाहिए, जैसे रेंज का फार्मूला। रेंज का फार्मूला होता है यू बराबर आर बराबर u square sine two theta upon g. ये फार्मूला आप लोग याद कर लीजिएगा। और एक होता है मैक्सिमम हाइट, एच बराबर होता है u square sine square theta upon two g. तो दो फार्मूला हुआ। पहला फार्मूला क्या है, रेंज का फार्मूला जो होता है उसमें ट्रिग्नोमेट्री वाली फंक्शन का स्क्वायर नहीं होता है। जैसे आप आर टी याद करो, ट्रिक बता रहा हूँ, आर टी, तो रेंज वाले में ट्रिग्नोमेट्री का स्क्वायर नहीं होता है। मतलब क्या होगा, आर बराबर u square sine two theta upon g. H में क्या होगा, हाइट है ना, इसमें स्क्वायर होगा। हाइट और डिस्टेंस किससे मैच करता है, हाइट और डिस्टेंस जो होता है वो ट्रिग्नोमेट्री से मैच करता है, तो ट्रिग्नोमेट्री में स्क्वायर होगा। हाइट है ना, तो हाइट एंड डिस्टेंस वाला चैप्टर समझना, इसका मतलब ट्रिग्नोमेट्री स्क्वायर होगा तभी ऊंचा तक जाएगा। तो u square sine square theta upon two g, ये ट्रिक था याद करने का, ताकि आप कहाँ स्क्वायर कर देते हैं, कहाँ भूल जाते हैं, ये गलतियाँ आपसे ना होने पाए। तो ये फार्मूला हो गया, आर का फार्मूला हो गया और हाइट का फार्मूला हो गया। क्वेश्चन क्या कह रहा था, कोई पार्टिकल जो है फेंका जाता है, उसकी velocity u होती है। कितनी velocity से फेंकते हैं, u velocity से फेंकते हैं। सो डैट रेंज जो होता है, रेंज ये क्या होता है, ट्वाइस होता है हाइट का, रेंज ट्वाइस होता है हाइट का। तो हमें क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, आप देखिए सॉल्व करते हैं। हमें क्वेश्चन में बोल रखा है जो रेंज है वो ट्वाइस है, मतलब जो रेंज है ये क्या है, ये ट्वाइस है हाइट का। तो रेंज का फार्मूला लगा दो आप। रेंज का फार्मूला कितना दिया है, ये दे रखा है u square sine टू थीटा अपॉन जी दे रखा है, इक्वल टू टू करके एच का फार्मूला लगा दो। एच का फार्मूला है U square sine square two sine square theta upon two g. तो टू से टू कैंसिल हो गया ऊपर नीचे, और जी से जी इधर कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा sine square sine two theta equal to sine square theta, ये बचेगा। तो थोड़ा सा और आगे बढ़ लें अगर हम इसमें, तो हमें क्या मिलेगा, साइन टू थीटा का फार्मूला होता है two sine theta cos theta equal to, जो साइन स्क्वायर थीटा इसको दो बार लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं साइन थीटा साइन थीटा, तो एक साइन थीटा कैंसिल कर दिया, अब क्या बचा two cos theta equal to sine theta. अब देखो क्या होगा, ये जो कॉस से मल्टीप्लाई है इधर आएगा डिवाइड हो जाएगा, तो टू बराबर हो जाएगा sine theta upon cos theta. इसका मतलब टेन थीटा है ये, इसका मतलब टेन थीटा की वैल्यू कितना दे रखा है, टू दे रखा है। अब टेन थीटा की वैल्यू टू आ चुका है तो क्या करोगे, अब इसका अपॉन कुछ नहीं वन लिख सकते हो, तो यहाँ से आप ट्रिग्नोमेट्री का एक फिगर बना लो। देखो एक फार्मूला होता है P B P upon H H B, आप जानते होंगे ना एच एच बी। तो टेन में क्या होता है, टेन में होता है perpendicular upon base, perpendicular two है बेस है वन। अब हाइपोटेनस वाला फार्मूला लगा लो, तो हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर होता है perpendicular square plus base square. तो हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर दे रखा है टू का स्क्वायर, बेस दे रखा है वन का स्क्वायर। तो इसको जब आप सॉल्व कर लोगे इसका हाइपोटेनस आ जाएगा अंडर रूट फाइव, कितना आ जाएगा अंडर रूट फाइव। तो यहाँ पे फिगर में रूट फाइव लगा देता हूँ। अब ये फिगर दिमाग में रखिएगा आप लोग, मेन ये फिगर हो गया। अब क्वेश्चन कह रहा था रेंज बताओ, देखो जरा क्वेश्चन एक बार फिर से देख लो। क्वेश्चन में क्या कह रहा था, इसका रेंज बताओ, क्या बताओ, रेंज बताओ, रेंज पूरे क्वेश्चन का रेंज बताओ। तो रेंज वाले फार्मूले में वैल्यू रख लो, मैं यहीं सॉल्व कर देता हूँ, आप लोग समझ जाएंगे। रेंज वाली, रेंज का फार्मूला होता है range U square sine two theta upon क्या होता है, जी होता है ना। तो यू तो स्क्वायर रहेगा अपॉन जी रहेगा। साइन टू थीटा का फार्मूला होता है टू साइन थीटा और क्या होता है कॉस थीटा, यही तो होता है। अब थोड़ा सा और आगे सॉल्व कर लो, तो आप लिखोगे यू स्क्वायर अपॉन जी, साथ में टू रहेगा, साइन थीटा का फार्मूला हो जाएगा perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, figure से परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यानी टू अपॉन रूट फाइव आएगा। टू अपॉन कितना आएगा रूट फाइव, और कॉस का हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेनस यानी वन अपॉन रूट फाइव। अगर आप ये पूरा कैलकुलेशन कर दोगे तो ऊपर आ जाएगा फोर यू स्क्वायर और नीचे आएगा रूट रूट का फाइव हो जाएगा अपॉन फाइव जी। क्लियर हो गया? तो क्या निकल के आया, यू इस four U square upon five g. अब जरा ऑप्शन चेक कर लेते हैं, ऑप्शन क्या है, four U square upon five g, मेरा ऑप्शन है ये।
ऑप्शन क्या है ये, क्लियर हो गया। तो ये क्वेश्चन था, ये 2021 में यूपी TGT math के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, ठीक है। तो जो क्वेश्चंस हम वही क्वेश्चंस आपसे डिस्कस करेंगे जो आप, आपकी जो 2024 लास्ट में या फिर 2025 में जो एग्ज़ाम होना है उसमें आ सके, ठीक है, क्वेश्चन भिड़ सके, बस वही क्वेश्चन लेंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो जिसमें रेंज हो, ठीक है, रेंज के साथ साथ क्या हो, रेंज के साथ आपका हाइट हो और फ्लाइट टाइम हो, ये तीन फार्मूले आप लोग ज़रूर याद कर लीजिएगा। किससे रिलेटेड है, ये है आपका प्रोजेक्शन से रिलेटेड, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत पूछा जाता है। ये जान लीजिए आपका एक क्वेश्चन आना ही आना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, अगर आपका कोई डाउट है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए धन्यवाद।